नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की ये वीडियो है RPF के रिटन एग्जाम से संबंधित। तो इस वीडियो में आपके लिए 10 क्वेश्चन बताऊंगा जो कि RPF की जो बंदे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो मैं आपसे अपील करूंगा कि अगर आपने RPF ज्वाइन करने के लिए ठान रखी है, आप RPF के एग्ज़ाम्स देने वाले हैं या RPF के लिए अप्लाई करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें एंड तक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर RPF और अदर डिफेंस एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, CRPF, ITBP etcetera forces की GENERAL KNOWLEDGE की वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो दोस्तों ये वीडियो मैं आपको बता देना चाहता हूं केवल डिफेंस के एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence exams को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक महत्व, प्रश्न महत्वपूर्ण है और आपको यह वीडियो एंड तक देखना चाहिए। और एग्जाम्स में निश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों ये GENERAL KNOWLEDGE की वीडियोस होगी जो कि केवल डिफेंस के एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है, खास करके RPF के एग्जाम्स के लिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, कौन सा देश 24वें शीतकालीन ओलंपिक 2022 की मेजबानी करेगा? कौन सा देश 24वें शीतकालीन ओलंपिक 2022 की मेजबानी करेगा? ऑप्शन है आपके इटली, चीन, जापान और दोस्तों आपका ऑप्शन डी है जर्मनी। तो क्वेश्चन नंबर वन का यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा दोस्तों चीन। तो 2022 के जो 24वें शीतकालीन ओलंपिक गेम्स होने वाले हैं उनकी जो मेजबानी करेगा उसका नाम है चीन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय संविधान में अलिखित स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की संकल्पना किससे प्रेरित है? तो ऑप्शन है आपके फ्रांस के संविधान से, आयरिश के संविधान से, अमेरिका के संविधान से, या फिर दोस्तों ऑप्शन डी आपका ब्रिटिश के संविधान से। तो आपको बताना है कि भारतीय संविधान में अलिखित स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की संकल्पना किससे प्रेरित है। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए फ्रांस के संविधान से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, देश में मुद्रा को नियंत्रित करता है। देश में मुद्रा को नियंत्रित करता है। ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए भारतीय reserve bank, option B state bank of India, option C व्यापारिक बैंक एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देश में मुद्रा को नियंत्रित कौन करता है? तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए भारतीय रिजर्व बैंक। मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो देश में मुद्रा के लिए नियंत्रित करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों आज का क्वेश्चन नंबर फोर, प्रसिद्ध हवा महल राजस्थान के किस शहर में स्थित है? प्रसिद्ध हवा महल राजस्थान के किस शहर में है? तो ऑप्शन है आपके option A Ajmer, option B Jodhpur, option C Jaipur and option D Kota. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी जयपुर। हवा महल दोस्तों जो है वो राजस्थान के जयपुर जिले में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी जयपुर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फाइव, अपराध अन्वेषण में डीएनए टेस्ट क्या सिद्ध करता है? जो किसी भी अपराधी का आपने सुना होगा कि डीएनए टेस्ट होता है, तो डीएनए टेस्ट क्यों कराया जाता है? तो दोस्तों ऑप्शन है आपके अपराधी की आकृति बताता है, वो अपराधी की संभावित लंबाई बताता है, जैविक साक्ष्यों से अपराधी की पहचान कराता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। सो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फाइव का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, डीएनए टेस्ट जैविक साक्ष्यों से अपराधी की पहचान कराता है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह से वीडियोस लेकर आता रहता हूं जो कि आपके आने वाले डिफेंस के एग्जाम्स और ख़ासकर RPF के एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियोस होती हैं। तो दोस्तों मैं अपनी वीडियो में केवल दस क्वेश्चंस लेकर आता हूं, जो दस क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। और आप जो भी आप वीडियो देख रहे हैं इसकी आप वीडियो की PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो PDF डाउनलोड करने के लिए आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उस लिंक पे जाकर आप इस वीडियो की PDF डाउनलोड कर सकते हैं। PDF डाउनलोड करना बिल्कुल फ्री होता है, इसके लिए कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? ऑप्शन है आपके न्यूक्लियर अभिक्रिया, ऑप्शन बी आयनी अभिक्रिया, ऑप्शन सी जैविक अभिक्रिया एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सूर्य में जो ऊष्मा और प्रकाश है वो न्यूक्लियर अभिक्रिया के न्यूक्लियर अभिक्रिया के द्वारा उत्पन्न होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए न्यूक्लियर अभिक्रिया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित अमेरिकी राष्ट्रपतियों में से किसने दासता को समाप्त किया? तो दोस्तों निम्नलिखित अमेरिकी राष्ट्रपतियों में से किसने दासता को समाप्त किया? ऑप्शन है आपके option A Abraham Lincoln, option B Thomas Jefferson, option C George Washington and option D Stanley Jackson. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए अब्राहम लिंकन। दासता का जो दासता के लिए जिसने समाप्त किया है उनका नाम है अब्राहम लिंकन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का correct answer option A Abraham Lincoln. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, दूध में पाए जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा है? दूध में पाए जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा है? ऑप्शन है आपके albumin, option B globulin, option C casein and option D global. तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सी केसिन।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर नाइन, जलियांवाला बाग हत्याकांड से कौन सा ब्रिगेडियर संबंधित था? ऑप्शन है आपके colonel Wellesley, general Harris, general Dyer and Arthur Wellesley. तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी जनरल डायर। जी हाँ दोस्तों, जनरल डायर के आदेश पे ही जलियांवाला बाग का जो हत्याकांड हुआ है वो हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का correct answer option C general Dyer. Next question है दोस्तों हमारा आज का क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन सी गैस रंगीन होती है? निम्नलिखित में से कौन सी गैस रंगीन होती है? ऑप्शन है आपके oxygen, option B nitrogen, option C chlorine and option D hydrogen. तो जो जहरी जो रंगीन गैस होती है दोस्तों वो होती है क्लोरीन गैस। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी क्लोरीन गैस। तो दोस्तों ये जो हमारे आज के दस क्वेश्चंस थे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, खास करके RPF के एग्जाम के लिए। ये जो दस क्वेश्चन थे ये किसी न किसी RPF के एग्जाम्स में आ चुके हैं। तो दोस्तों ये हमारी वीडियो यहीं पर समाप्त होती है और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप बेल बेल आइकन को प्रेस करेंगे तभी आपके लिए जो इम्पोर्टेंट वीडियो है मेरे चैनल द्वारा जो अपलोड की जाती हैं उनकी नोटिफिकेशन पहुंचेगी। तो दोस्तों कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thanks for watching. तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।